नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका Education India के एक और फ्रेश वीडियो में। तो अभी हम बात करने वाले हैं 542 सीटों की, कि भारत की 542 सीटों में बीजेपी, NDA, कांग्रेस यानी यूपीए, एसपी प्लस बीएसपी और अदर कितनी कितनी सीटें ले जाते हुए नजर आ रहा है। क्योंकि अभी नज़र इसीलिए आ रहा है क्योंकि अभी भी पूरी गिनती नहीं हुई है, अभी भी कई ऐसे सीटें हैं जहां से आगे पीछे का खेल चल रहा है। कभी बीजेपी आगे तो कभी कांग्रेस आगे या फिर अदर भी आगे। तो आइए बात करेंगे पूरी की पूरी 543 सीटों की, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सब्सक्राइब करने के लिए आपके सामने नीचे एक लाल बटन आ रहा है, उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साइड में एक घंटे का निशान यानी बेल आइकन भी आएगा, उसे ज़रूर से दबाइएगा ताकि आप पाएंगे न्यूज़ अपडेट सबसे पहले और साथ ही इलेक्शन अपडेट सबसे पहले। इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। तो बात कर लेते हैं BJP plus Congress plus SP plus BSP plus other 543 सीटें किसकी ज़्यादा। तो बीजेपी से शुरुआत करेंगे, फिर हर एक पार्टी तक पहुंचेंगे। तो बीजेपी 344 सीटों से आगे चल रही है, यानी कि 344 सीटों में से कई सीटें जीत भी चुकी है और 344 सीटें हैं जो कि अभी भी बीजेपी के खाते में, यानी कि 344 सीटें जो कि NDA के खाते में नजर आ रही है। अब NDA आपको बताइए, अगर नहीं पता तो आपको बताता है, NDA मतलब शिवसेना, जेडीयू और भी कई पार्टी जैसे लोजपा सारी मिलकर बना देती है। वहीं कांग्रेस यूपीए के गठबंधन वाली होती है, यानी कि यूपीए में भी इसी तरह के पार्टियां जाती है। एसपी प्लस बीएसपी ने 15 सीटों पर दबदबा बनाया हुआ है, यानी 15 सीटों से आगे पीछे का खेल चल रहा है। वहीं अदर से उननबे सीटें ऐसी है जहां से अदर आगे पीछे का खेल अदर के लिए भी चल रहा है, कभी अदर आगे होती है तो कभी पीछे। माफ़ कीजिएगा, एसपी बीएसपी के लिए 15 नहीं 19 सीटें हैं, 15 सीटें से ज़्यादा 19 सीटें अभी एसपी बीएसपी है, वही अदर उननबे सीटों पर है। वहीं कांग्रेस 90 और बी एस बीजेपी 343 सीटों पर नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो बीजेपी को उनसाठ, एसपी बीएसपी को 20 और कांग्रेस को एक सीट जाती हुई नजर आ रही है। बिहार की अगर बात की जाए तो 22, बीजेपी को, जेडीयू को 15, आरजेडी को 2 और कांग्रेस को एक जाती हुई नजर आ रही है। वहीं महाराष्ट्र से बीजेपी को 23, एसएस को यानी शिवसेना को 18 जाती हुई नजर आ रही है। तो इस प्रकार से ये खेल है। और उसके बाद हम बात कर ले पश्चिम बंगाल की, तो बीजेपी 18 का आंकड़ा तक पहुंच गई है। वहीं टीएमसी तृणमूल कांग्रेस 23, वहीं कांग्रेस 1, और अगर बात की जाए उड़ीसा की तो बीजेडी यानी बीजू जनता दल तेरह, वहीं बीजेपी आठ सीट पर नज़र आ रही है। आंध्र प्रदेश की अगर बात की जाए तो वाईएसआर पार्टी है, जो कि पूरे के पूरे 25 की 25 सीटें ले जाती हुई नज़र आ रही है उड़ीसा की। असम की अगर बात की जाए तो वहाँ से बीजेपी को नौ, कांग्रेस को दो, एआईयूडीएफ को दो नज़र आ रही है। गुजरात को 26 में से 26 सीटें, गुजरात की 26 में से 26 सीटें जा रही है बीजेपी के खाते में। कि मध्य प्रदेश की बात की जाए तो मध्य प्रदेश में जा रही है उनतीस में से अट्ठाईस सीटें, बीजेपी को एक सीट जा रही है, किसको? कांग्रेस को। अब बात कर लेते हैं अमेठी सीट की, जहाँ से दो दिग्गज खड़े, एक साइड भाजपा की स्मृति ईरानी और राहुल गांधी। कौन जीत रहा है? हर कोई यही कह रहा था कि राहुल गांधी जीत जाएँगे यहाँ से तो, क्योंकि राहुल गांधी पार्टी अध्यक्ष है। लेकिन स्मृति ईरानी अभी तक तेईस हजार वोटों से आगे हैं अमेठी सीट से भी। तमिलनाडु की अगर बात की जाए तो 22 डीएम का आईआईडीएमके को तीन और आठ जा रही है कांग्रेस को।
गजेंद्र सिंह शेखावत खड़े हैं और उनके सामने वैभव गहलोत। कौन जीते? जीते गजेंद्र सिंह शेखावत बीजेपी की तरफ़ से।
ये है तमिलनाडु का। अब हॉट सीट्स की अगर बात की जाए, हॉट सीट्स की अगर बात की जाए तो आपको बता दें नरेंद्र मोदी जीत गए।
और उसके बाद अगर बात की जाए सुल्तानपुर सीट की तो वहाँ से मेनका गांधी अभी भी आगे चल रही हैं। और अगर बात की जाए वायनाड से तो कांग्रेस के प्रत्याशी जीत चुके हैं, यानी राहुल गांधी जीत चुके हैं, साक्षी महाराज जीत सक, जीत चुके हैं उन्नाव से।
वहीं अगर बात की जाए अमेठी सीट की तो वहां से स्मृति ईरानी आगे हैं। वहीं अगर बात की जाए अमित शाह जीत चुके हैं और जोधपुर सीट से जहां पर एक साइड खड़े थे गजेंद्र जी।
वहीं अगर बात की जाए राज्यवर्धन सिंह राठौड़ की, जो कि जयपुर ग्रामीण से खड़े हैं बीजेपी की तरफ़ से, वो भी जीत चुके हैं। वहीं अगर बात की जाए अर्जुन मेघवाल की बीकानेर से तो वो भी जीत चुके हैं। और इसी के साथ अमित शाह भी जीत गए हैं। और आपको बता दें, जो पीछे चल रहे हैं वो भी, जो बड़े दिग्गज नेता है वो भी पीछे चल रहे हैं। लखनऊ से जीत गए हैं राजनाथ सिंह। और कौन जीते हैं सबसे बड़ी हॉट सीटों में से? सबसे बड़ी हॉट सीट कौन सी? बेगूसराय, जहाँ से गिरिराज सिंह के सामने कौन थे? कन्हैया कुमार। कन्हैया कुमार हार गए और गिरिराज सिंह जीत गए, जैसा कि हमने अपने एग्जिट पोल में बताया भी था। और आपने कहा था कि ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन हमने अपने विश्वास के साथ बताया था और हमने हमारे सर्वे के अनुसार जीत रहे थे और जीते भी। वहीं अगर एक और बड़ी सीट बाड़मेर की बात की जाए, बाड़मेर सीट से खड़े थे मानवेंद्र सिंह, एक दिग्गज, और उनके सामने खड़े थे कैलाश चौधरी। राजस्थान की सीटों में सबसे बड़ी दिग्गज सीट थी जहां से कांग्रेस की जीत लग रही थी, लेकिन क्या हुआ, कांग्रेस हार गई, बीजेपी जीत गई, कैलाश चौधरी जीत गए और मानवेंद्र सिंह हार गए। उसके बाद कहीं बात की जाए अगर नकुलनाथ की, जो कि छिंदवाड़ा से खड़े, नकुलनाथ कांग्रेस की तरफ से जीत चुके हैं, एक बड़ी दिग्गज हस्ती से है। उसके बाद ही हम बात कर ले अगर राजस्थान की, तो राजस्थान 25 की 25 सीटें किधर गई? 25 की 25 सीटें गई बीजेपी के एनडीए के खाते में। और अगर बात की जाए मिर्जापुर की, तो मिर्जापुर से अनुप्रिया पटेल जीत चुकी है। तो राजस्थान की सीटें तो जा चुकी है, नरेंद्र मोदी भी जीत चुके हैं वाराणसी से। तो ये दिग्गज भी कुछ हैं जिन्होंने रेस में भागीदारी रखी। जो दिग्गज थे वो थे पार्टी बीजेपी के, यानी कि एनडीए के दिग्गज सभी जीते और जो कांग्रेस के दिग्गज है कुछ जीते तो कुछ हारे भी। और अब बात कर ले अगर एक सीट अगर भाजपा की जो कहाँ जो राजस्थान में है वो एक नागौर की सीट है जो कि राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी रालोपा की तरफ से खड़े थे, एनडीए के गठबंधन वाली है, हनुमान बेनीवाल खड़े थे, वो जीते हैं, यानी कि एक ही सीट है जहाँ से बीजेपी के अलावा कोई जीता है। तो ये थी दोस्तों वहाँ की बात भी, राजस्थान की बात भी कर ली। अब दूसरे राज्यों की भी अगर बात कर ले तो कुछ इस प्रकार से ही नतीजे आ रहे हैं जहाँ से बीजेपी आगे चल रही है। तो आपको बता दें अभी तक टोटल बीजेपी कितनी सीटें जीत चुकी है, तो बीजेपी ने अभी तक टोटल 218 सीटें जीत गई है। यानी हम बात कर रहे हैं एनडीए की, तो एनडीए गठबंधन के करीब 218 सीटों के साथ कांग्रेस अभी तक मात्र तिरपन सीटें जीत चुका है। वहीं अगर बात की जाए अदर्स की, तो अदर्स 25 सीटें जीत चुकी है। बीजेपी 133 सीटों पर अभी भी आगे चल रही है। और अगर बात की जाए कांग्रेस की, तो कांग्रेस अभी भी 38 सीटों पर आगे चल रही है, वहीं अदर अभी भी 75 सीटों पर आगे चल रही है। जी हाँ, 75 सीटों पर टोटल सीट 100 आ रही है अन्य के खाते में। और बात की जाए कांग्रेस की, तो कांग्रेस की हमने बता दी कितनी सीटें आगे कितनी सीटें पीछे, वो यूपीए के गठबंधन वाली कांग्रेस की ही बात की जा रही थी। आपको बता दें इस प्रकार से ये तो जो था वो था। तो अब बात कर ले एक और बड़ी दिग्गज हस्ती मनोज तिवारी को, तो उत्तर पूर्वी दिल्ली से वो जीत चुके हैं। जी हाँ, बीजेपी की तरफ से जीत चुके हैं। दिल्ली से गौतम गंभीर अभी भी आगे चल रहे हैं। दिग्गज नेता गौतम गंभीर आगे चल रहे हैं। खेल के बाद राजनीति में अपना दाव लगा रहे हैं। खेल में काफ़ी अच्छी प्रतिष्ठा दिखाई, अब राजनीति में भी बीजेपी की तरफ से दिखा रहे हैं अपनी प्रतिष्ठा। तो इस प्रकार से दिग्गज सीटें हम बता रहे हैं। साथ ही साथ आपके लिए जैसे जैसे आंकड़े हमारे सामने आ रहे हैं वैसे वैसे हम आपके सामने आंकड़े खोलते जा रहे हैं कि कौन कहाँ से विजय पताका लहराता हुआ नजर आ रहा है। तो ये राजस्थान में तो हो गया, ये अब इस प्रकार से था। एक आम आदमी पार्टी के नेता है जो जीत गए, भगवंत राम मान है वो कि जीत जीत गए हैं। आम आदमी पार्टी जहां पर जीरो सीट बताई जा रही थी, वहीं भगवंत मान ने यह सीट अपने नाम कर ली है। उत्तर प्रदेश से वीके सिंह यहां पर जीत गए हैं उत्तर प्रदेश की एक सीट से। वहीं रवि किशन भी जीत चुके हैं गोरखपुर से, एक बड़ी हस्ती, बड़े अभिनेता, एक्ट्रेस, एक्टर थे वो और जीत चुके हैं। परनीत कौर भी पंजाब से या पंजाब के पटियाला से जीत चुकी है कांग्रेस की तरफ से। का, पंजाब में कांग्रेस का दबदबा ज़्यादा था और इसी वजह से कांग्रेस जीत रही थी। हंसराज हंस जो कि उत्तर पश्चिमी दिल्ली से खड़े थे वो भी जीत गए हैं। ये बीजेपी के नेता है, वो बीजेपी के तरफ से सांसद के रूप में खड़े हैं। नितिन गडकरी आगे चल रहे हैं अभी भी नागपुर से बीजेपी की तरफ से, बीजेपी की तरफ से नितिन गडकरी आगे चल रहे हैं। वहीं बात की जाए अगर रवि पर शंकर प्रसाद की, तो वो पटना साहिब की सीट से जीत चुके हैं। पटना साहिब सीट है बिहार के अंदर एक सीट आती है जिसका नाम है, और ये दिग्गजों के नाम हमारे सामने आते जा रहे हैं और हम आपके सामने दिग्गजों के नाम भी खोलते जा रहे हैं कि कौन कहाँ से जीत रहे हैं। संबित पात्रा की बात की जाए तो पुरी से यानी कि ओडिशा की पुरी से आगे चल रहे हैं बीजेपी की तरफ से संबित पात्रा।
और यहाँ पर अगर बात की जाए जगदम्बिका पाल की तो वो बीजेपी की तरफ़ से आगे चल रहे हैं। डुमरियागंज सीट से उत्तर प्रदेश से खेल रहे हैं, यानी कि मुकाबले में है। महाराष्ट्र से पूनम महाजन की अगर बात की जाए तो बीजेपी की तरफ़ से उत्तर मध्य जो है वहाँ से आगे चल रही है। और साथ ही अगर बात की जाए झारखंड की एक और सीट खूंटी की तो वहाँ से अर्जुन मुंडा जीत चुके हैं। तो ये यहाँ पर हाल थे जो कि टोटल पाँच सीटों के हाल 542 क्योंकि पाँच एक सीट पर तमिलनाडु में कुछ बड़े कारणवश नहीं हो पाई, जहाँ पर रुपयों का कुछ मामला चल रहा था। मुलायम सिंह यादव की बात कर लें, मैनपुरी सीट से समाजवादी पार्टी की तरफ़ से आगे चल रहे हैं। लाइव नतीजे हम आपके लिए अपडेट लाते रहते हैं। अगर आपको लाइव नतीजों का अगला वीडियो चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर नहीं चाहिए तो मत कीजिएगा। साथ ही अगर वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ एक बड़ी सीट, भोपाल सीट, एक और दिग्गज सीट थी जहाँ से प्रज्ञा सिंह ठाकुर के सामने खड़े थे दिग्विजय सिंह, हार गए, प्रज्ञा सिंह ठाकुर जीत गई। तो यह थे कुछ पाँच सीटों की बड़ी सीटें, बड़े राज्यों का चुनावी चर्चा जो कि हमने आपको बता दी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। फिर से रिक्वेस्ट रहेगी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाएँ ताकि आप पाए अगला वीडियो सबसे पहले, लाइव अपडेट सबसे पहले। धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे।